तो इसी बीच इस पूरे मामले से जुड़ी हुई एक बड़ी खबर आ रही है। सोनाली केस में आरोपियों की कोर्ट में पेशी हुई है। आरोपियों को कोर्ट ले जा रही है पुलिस और आज इनकी रिमांड की भी मांग करेगी पुलिस। ये तस्वीरें आप देख रहे हैं। कल जब goa police के अधिकारी प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कर रहे थे तो उनका ये कहना था कि गिरफ्तारी के 24 घंटे तक आरोपियों को हम पुलिस हिरासत में रख सकते हैं, उसके बाद कोर्ट में प्रोड्यूस करना ही होता है। तो अब इन्हें कोर्ट में प्रोड्यूस करने के लिए पुलिस लेकर जा रही है। गोवा कोर्ट में ही इनकी पेशी होगी, इन्हें वहां पर प्रोड्यूस किया जाएगा और उसके बाद पुलिस की पूरी कोशिश यह रहेगी कि इनकी मांग, कस्टडी की मांग की जाए ताकि इनसे जो तमाम उलझे हुए सवाल हैं उनके जवाब लिए जा सकें। इनसे ये पूछा जाए कि क्या सोनाली को बचाया जा सकता था, अगर ऐसा था तो आप क्यों नहीं सोनाली को अस्पताल लेकर गए, क्यों आप उन्हें पब से सीधे होटल लेकर गए, क्यों दो घंटे तक वॉशरूम में सोनाली को रखा और क्या ये पूरा मामला संपत्ति और प्रॉपर्टी से जुड़ा हुआ है या इसके पीछे वजह कोई और है। फिलहाल ये तस्वीरें आप देख रहे हैं, ये एक्सक्लूसिव तस्वीरें IndiaTV पर आपको देखने को मिल रही हैं। देखिए किस तरह से पुलिस अब इन दोनों आरोपियों को कोर्ट लेकर जा रही है। IndiaTV ने होटल के स्टाफ से भी इस पूरे मामले की जानकारी ली, वही होटल जहां सोनाली रुकी थी।
जब sonali phogat आई थी, इतना ही सिर्फ आप बता दीजिए।
वो मेरे को डिटेल कुछ मालूम नहीं है सर।
कौन सा रूम बुक किया था? अच्छा चीकू जी आप बताइए, रूम सील किया है क्या?
वो कुछ हाँ जो कुछ है भाई पुलिस स्टेशन में जाके पूछो मेरे को।
रूम सील किया है क्या? अच्छा रूम सील किया है क्या? सील है?
रूम सील
अरे सील है क्या? चीकू जी रूम सील किया है क्या?
हाँ।
रूम सील है क्या? इतना बोलिए ना।
अरे भाई तुम लोग ऐसा बात कर रहे हैं जैसे कि अभी मैं इधर पुलिस है और मैं सब कुछ कर रहा है। पुलिस का काम पुलिस करेगा, तुम लोग काम तुम, तुम इधर रुके उन लोग करो, पुलिस स्टेशन पे जाओ।
नहीं सुनो ना, आपके यहाँ प्रॉपर्टी पे आए थे, कितने दिन के लिए आए थे, क्या रूम बुक किया था, बस इतना तो बता देना।
नहीं पुलिस पुलिस स्टेशन आपको पुलिस स्टेशन में पूरा रिकॉर्ड मिल जाएगा सर।
अरे ओनर आप हैं, आप थोड़ा बेसिक यहाँ का बताएंगे ना।
नहीं बेसिक हम नहीं बता सकते सर।
सुना आपने। वहीं goa police sudhir sangwan और sukhwinder सांगवान से पूछताछ कर रही थी। दोनों को गोवा के अंजुना पुलिस स्टेशन में रखा गया था, जिन्होंने पहले पुलिस को लगातार गुमराह करने की कोशिश की, बाद में ड्रग्स देने का सच कबूला, वो भी तब जब पुलिस ने उन्हें सीसीटीवी फुटेज दिखाया। अंजुना पुलिस स्टेशन के बाहर से एक स्पेशल रिपोर्ट हम आपको दिखाते हैं।
sonali phogat की हत्या के मामले में दो आरोपियों को गिरफ्तार किया गया है और ये दोनों आरोपी यहीं अंजुना पुलिस स्टेशन के लॉकअप में है। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि इसमें एक जो sonali phogat का पीए sudhir sangwan है और दूसरा sonali phogat का बॉडीगार्ड sukhwinder है। सबसे महत्वपूर्ण बात यह भी है कि ये दोनों लगातार तीन दिन तक जब पुलिस इनसे इंक्वायरी करती रही तो ये तरह-तरह की बातें बताते रहे। पहले इन्होंने कहा कि sonali phogat जो है वो हार्ट अटैक के कारण मरी है, एक शूटिंग हो रही थी पणजी में, उसमें शूटिंग में उसको हार्ट अटैक आ गया। दूसरी बार उन्होंने बताया कि sonali phogat ने जो है नशा कर लिया था और नशे में वो गिर गई, जिसके बाद उसको हार्ट अटैक आया। लेकिन तीसरी बार जब ड्रग्स देते हुए लिक्विड में ये सीसीटीवी आई और सीसीटीवी जब इनको दिखाई गई, उसके बाद इन्होंने कंफर्म किया कि हाँ, इन्होंने डेढ़ ग्राम एमडीएमए में ड्रग sonali phogat को दिया गया है, दिया है और ये ड्रग अंजुना बीच के पास किसी ड्रग पैडलर से लिया है और ये ड्रग पैडलर जो है उसे अंजुना पुलिस ने हिरासत में लिया है। साथ ही साथ जो कर्लीज रेस्टोरेंट है, Curlies restaurant and night club bar है, उसके भी मैनेजमेंट को हिरासत में लिया गया है। सामने जो लॉकअप आप देख रहे हैं, इस लॉकअप के अंदर ये दोनों आरोपी अभी अरेस्टेड हैं और इसी लॉकअप के अंदर जो sukhwinder और सुधीर है उनको रखा गया है। सबसे महत्वपूर्ण बात यह भी है कि sukhwinder और सुधीर इस पूरे मामले में किसी तीसरे पर्सन का आ, नाम ले रहे हैं। वो तीसरा पर्सन कौन है इसकी जानकारी बटोरने में भी आ, पुलिस जुटी हुई है। क्या किसी ने इनको यहाँ बुलाया था, क्या कोई sonali phogat को यहाँ पर बुलाकर उनसे मिलना चाह रहा था, कौन था वो शख्स जो यहाँ पर किसी क्रूज में पार्टी करने वाला था, इन तमाम चीज़ों की जानकारी भी पुलिस बटोर रही है। ड्रग पैडलर का रोल भी पुलिस चेक कर रही है क्योंकि ड्रग पैडलर पहले भी सुधीर को कुछ बार मिल चुका है, सुधीर पहले भी गोवा गोवा आ चुका है। तो ये ड्रग पेडलर और सुधीर एक दूसरे के जान पहचान वाले थे, एक दूसरे को जानते थे और कितना बड़ा ड्रग कार्टल है जिसकी जिसकी जो पड़ताल है वो goa police करना चाह रही है। यहाँ पर हम बताएं कि goa police के जो आ, सीनियर अधिकारी हैं, IG law and order, IG crime, SP crime, सभी ने इन दोनों आरोपियों से पूछताछ की है और अब इसमें दो और आरोपी हिरासत में है जिनकी गिरफ्तारी का प्रोसेस चल रहा है, जिसमें एक कर्लीज रेस्टोरेंट के मैनेजमेंट के ओनर हैं और दूसरा ड्रग पैडलर है। इनको भी इसी मामले में गिरफ्तार किया जाएगा या कि ड्रग के मामले में गिरफ्तार किया जाएगा, ये बहुत महत्वपूर्ण होगा क्योंकि कर्लीज रेस्टोरेंट एंड क्लब के अंदर एक ड्रग भी मिला है। वो ड्रग फॉरेंसिक टीम को अपनी जांच में मिला है और फॉरेंसिक टीम जब कर्लीज रेस्टोरेंट के एंड क्लब के अंदर गई थी तो IndiaTV की टीम भी वहां पर मौजूद थी और उस वक्त वहां पर बहुत सारे सबूत फॉरेंसिक टीम ने अपनी कस्टडी में लिए थे, जिसमें ये ड्रग भी था, ड्रग के कुछ कण थे, जिससे ये साफ होता है कि कर्लीज के अंदर ड्रग लिया और दिया जाता था। अब लिया जाता था और दिया जाता था, इसमें कितने ड्रग पैडलर हैं इनकी पड़ताल की जाएगी और क्या sonali phogat के मामले में ही इनको, इन दोनों को भी गिरफ्तार किया जाएगा, इस पर अभी पुलिस गोवा की प्रेस कॉन्फ्रेंस करके या जानकारी देकर मीडिया के सामने आएगी। कैमरामैन विमल सिंह के साथ Jayprakash Singh, India TV, Goa.
India TV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।